तो conditional formatting से मतलब यह है कि जैसे format क्या होता है, format हम यहाँ पर जो apply करते हैं, यह जो सारा हम पर fonts, size वगरा इस पर apply कर रहे होते हैं, यह सारी चीज़े फॉर्ट में शामिल होती हैं, जिसे हम किसी भी text को select करते हैं, और इसका font size बढ़ाते हैं, तम करते हैं, उसका font change करते हैं, यह इस तरह का कोई भी आमल करते हैं, या फिर उस पर bold करते हैं, इसको unbold करते हैं, italic करते हैं, इसका color change करते हैं, यह सारी चीज़े इसके format में आती है, तो format में इस सारी चीज़े आती हैं, तो conditional formatting से क्या मतलब होगा, मतलब हम इसका format है वो change करें, खुद पर खुद चेंज करे किसी condition के मताबिद, अब किस condition के मताबिद चेंज करें, अब यहां पर condition का मतलब होता है, कि कोई शर्थ, कि आप क्या शर्थ चाहते हैं, जिस पर यह वो format को change करें, तो यहां पर देखें मुक्तरिफ options हैं, पहले options पे highlights है, अब highlights का मतलब होता है, कि कुछ भी ना करें, अब तो बॉटम वैलियूज है, मदब वो आपको उपर से नीचे की वैलियूज के बारे में बताए है, हाईलाइट सेल रूल में क्या है हमारे पास, तो हाईलाइट सेल रूल में हमारे पास यह options आ रहे, greater than, less than, between, equal to, और यह, तो यह चारों के चारों जो एपलाई हो रहे हैं, वो numbers के उपलाई हो रहे हैं, अब हम यहां आ जाते हैं, इसको select कर देते हैं, और यहां पर से जो पहले मेरे format है, इसके उपर इस format को मैं color खतम कर देता हूं, तो यहां से जाके मैंने इसका background color खतम करके blue कर दिया, अब यहां पर मैं इसको numbers के उपलाई कर सकता हूं, numbers जो हैं, मतलब score जो उनने हासिल किया है, वो highlight cell rules में जाके greater है, 90 से अबव जितकी score है, वो हमें एक खास किसम के format में नजर आए, यहां से मैं custom format में जा रहा हूं और वो format select कर रहा हूं, जैसे के light green color का और ok कर रहा हूं, तो यहां पर देखें, जैसी ok करूँगा, तो आपको यहां पर visible हो जाएंगे, जिनके भी score 90 से अबव होंगे, वो आपको green color में नजर आएंगे, अब इसी तरह से मैं जाके, इसमें लगा रहा हूं less than, तो मैं के रहा हूं, जिनका score, जैसे हमारे पास failing ground area क्या है, 40 है, तो हम किया रहे हैं, अगर किसी का score 40 से blow हो, 40 हो, या 40 से blow ह तो उसके लिए हमें यह red color में दिखा है, तो ऐसे तमाम numbers जो इस selection में मौझूद थे, बलके मैं यहां तक select कर लेता हूं, जो number इस selection में मौझूद थे, जो 40 से blow होंगे, वो सारे के सारे देखें, इस test को red में दिखा दिया, अब यहां पर 30 कंडिशन से जैसे between, in between, in between, में क् अगर यहां पर जो numbers है, आप देखें, 40 से है, तो कम वाले जो है, वो red हो गए, और 90 से अब अब वाले क्या हो गए, क्रीन हो गए, तो हम बढ़ा है, यहां पर 42 और कौन सा हमारा आ रहा है, यहां पर 90, तो यहां यह 40 और 90 के दरमियां के जितने भी numbers हैं, उनको एक इसी खा जो डेटा मोजूद है, उस पर अपलाई नहीं हुआ है, बलके बाद में भी अगर वैल्यू चेही होती है, फोर एक्जेंपल यहां 11 है, 11 से हम कर रहे हैं, 56 एंटर कर रहे है, तो देखें, यह यह यलो गिलर का हो जाएगा, क्योंकि यह 40 और 90 के दरमियां में आ गया, और मैं इसको आ जाएगे 91 क की वैल्यू घशान वहा हैं, इसको जाके 91 की शएगए गोशान कर रहा हूँ, तो ऊह यह ग्रीन हो रहा है, क्यूंकि यह 90 से अब उप चला गया, और अगर यह यहां पर जाके इसको 33 सी अप्शान कर रहा हूँ, तो यह रै रहा है, तो यह यह से भ लो है 40 से और जो गरीम वाले हैं वो अबव है 90 से अब इक्वल का क्या मामला है इक्वल का मामला यह है कि मिसाल के तौर पर किसी पर्टिकिलर साइन को आप हाइलाइट करना चाहरे हैं कि हाँ अगर ये हो तो उसके ओपर हमें ये बता है for example, हम यहां पे हाइलाइट करते हैं खास नमब को जिसका नमबर इक वल्टू मैंने का किसी की वैल्यू नाइटी एट है तो इसको हाइलाइट करो और उसको एक अलग से गलर दे दिया इसको एक लग से कलर दे दिया सपोस्थ ब्लैक और उसके उपड में जो फॉंट है तो इस तरीके से वह आपको शॉफ हो रहे हैं तो यह सारी चीजें आपको बताने का मकसल यह है कि अब जिसे कोई भी वैल्यू नाइंटी एट पर आएगी तो वह इस तरह से हाइलाइट हो जाएगी और जो वैल्यू नाइंटी एट से ब्लू रहेगी वह इस तरह से ग्रीन हो जाएगी और जो वैल्यू आपकी 55 के दर्म्यान में रहेगी वह इस तरह की हो जाएगी 39 के दर्म्यान में होगी तो वह इस तरह से आपको नजर आएगी ठीक है तो यह समझ में आगी ब तो यहां पर हम इनकी क्राइटीरिया को बना देते हैं केरेक्टर्स या लेटर्स के उपर ठीक है तो कर्डिशनल फार्मेटिंग में हाईलाइट सेल रूस में टेक्स देट गटेंट मिसाल के तुरुपे हम कहे रहे हैं कि अगर किसी का ग्रेट ए है या A1 है ठीक है तो A1 है तो for example उसका जो कलर है वो किस तरह का हो जाए तो हम कस्टम फॉर्मेट पर जाते और यहां पर हम कह रहे हैं कि अगर कोई A1 पर जाता है तो उसका कलर जो है सपोस्टर भी ब्लू हो जाए और इसको OK करें तो यहां पर OK करने पर नजर आ रहा है कि A1 जितने भी थे यहां पर ब्लू हो गया है सिमिलर्डी अगर हम यहां पर क्लिक करते हैं हाइलाइट चल्टर उस पर डेट कंटेंट्स A तो A क्या हो जाए अब यहां पर आपको कन्फीजन होगा कि देखो A को अगर मैं सपोस्ट भी एक तूसरा कलर दे रहा हूं सपोस्ट ग्रीन कलर दे रहा हूं तो आप कहेंगे कि A1 को भी वही कलर साइन होगा अब यहां पर फॉर्मूले के ओवर्राइट होने की बात आजाती है ओवर्राइट का मतलब यह कि देखो A1 में पहले क्या आता है A आता है और फिर उसके बाद 1 आता है तो ओविसली कि वह उसको ग्रीन ही करेगा अलग हाइलाइट करके रखेगा अब यहां पर तो फेल भी जो हैं वो कंसीडर हो रहा है कि उसमें भी A1 आ रहा है तो उसके अंदर हम कहेंगे टेक्स गैट कंटेंट्स अचा कंटेंट्स में और एक्वल में फॉर्क है कंटेंट्स में मतलब यह होगा कि अगर उसमें वो लेटर आ रहा है और एक्वल का मतलब है कि वो एक्वली मैच होना चाहिए फॉर इसेंबल लगर हम यहां पर लिखते हैं एफ सपस्ट बी तो वो बी को ही पॉइंट करेगा जहां पर बी लिखा होगा अगर हम लिखेंगे ए तो सिर्फ वो एको ही पॉइंट करेगा एवन को पॉइंट नहीं कर रहा आपनी नोट कर ले ठीक है तो फॉर्म में भी करेक्शन की जा सकती है इक्वल का मतलब होता है जो सेंब लिखा जाएगा जानी कि अगर F, A, I, L फैल लिखा जाएगा तो फैल को ही कंसीडर करेगा उसमें A को अलग से कंसीडर नहीं करेगा लेकिन टेक्स डैट कंटेंट के अंदर अगर लेटर बीच में आ रहा है तो उसको सब में ही कंसीडर करेगा और उनका कलर चेंज करेगा तो इस फैल पे अगर हम इसको मिसल के दो बी जो है हम यहां लिख रहे हैं और इसको ले जाके यहां से क्लिक करते हैं कस्टम फॉर्मैट पर और यहां जाके हम इसको कोई एक कलर दे देते हैं यहां पर हम इसको red color दे देते हैं, और ok कर देते हैं, तो यह देखें, और इसके ford का color भी change कर देते हैं, यहां पर click करके इसको white color कर देते हैं, तो ok करने पर यह आपको इस तरह से नजर आ रहा है, अब यह जो रहिए fail के बारे में, तो यहां पर text at contents पे लगा लें, तो फिर इसको a को भी consider करेंगा, तो बहतर ही रहेगा, कि equal to पे लगा लें, fail fail लिख दें, और इनको किस तरह के colors पे, आपने इसको convert करना है, highlights करना है, green dark पे करना है, यह dark red पे करना है, वो आप देख लेंगे, यहां से ok करके, इसको ok करेंगे, तो तारे fail जो हैं, वो इस तरह से हो color देते, और इस पे जाके font पे जाके यहां से इसको white color देते, तो यह data को आपको इस तरह से बहतर तरीके से highlight कर देता हूँ, तो यह देखिए, इस तरह से यह data highlight उतारेगा, अब जैसे जैसे cells के अंदर तब्दीली आती जाएगी, तो वैसे वैसे यह formula इसके उपर काम करता जाएगा और आपको results उस तरह से देता जाएगा, conditional formatting काम करता है condition पर, जो condition जिस time true होगी, वो उस time वो format उसके उपर apply कर देगा, ठीक है, यह बास समझ पहारी, अच्छा, तो अभी देखते है next जिसके तरह हमारे पास है data parts, top to bottom, अब डो तो, अच्छे यहां पे और भी थे, जिसमें था duplicate values और date occurring, duplicate values का scene जो है इस तरह से हो सकता है, कि अगर जैसे हम इन नाम को चेक कर रहे हैं कहीं पे, यह numbers भी चेक कर सकते हैं, अब इन names को मैंने select करके, हमने कहा कि आप ऐसा करो highlight कर दो, कोई भी अगर duplicate value हो, तो highlight कैसे होगी, red में, green में, yellow में, मैंने का चलो ऐसा क और yellow में कर दो, रोके कर दो, तो सिल वक्त इस column में कोई duplicate value ही नहीं, इसलिए highlight नहीं हुआ, अब मैं add कर देता है duplicate value, suppose asadali लिखा था, मैंने asadali को दोबारा लिख दिया, तो यह देखे हैं, यह आपको highlight कर देगा, के भाई, यह duplicate हो गया, सहीं, अब duplicate values के साथ जो है, आपने क्या दीखना है, वही, आपके पक्त बहुत बड़ा data है, और उस data को आपने highlight करना है, कि इसमें duplicate कितने है, तो यह आपको highlight करके बता देगा, highlight करने के बाद आप जो action लेते हैं, वो ले सकते हैं, इसके उपर, इसके काम है सिर्फ highlight करना, अब जैसी मैं इसके ज़रा थोड़ दिखा देगा, अच्छा, date occurring क्या है, अब date occurring के इंदर हमें कोई AC sheet पर काम करना पड़ेगा, जिसमें dates का कोई मामला हो, तो हम यहां से खोलते हैं अपनी laser, ठीक है, तो इसमें हमारे पास मुफ्तलिफ dates लिखी हुई है, इसमें हमरे पास फर्वरी की date लिखी हुई है, और इसको मैं साथ फर्वरी की date से continue कर ड्रैग करता हूँ, सब्टम्बर की माई की भी है, तो मैं इसको फर्दा ड्रैग करता हूँ में चादी आउटो जर्टरेट करेगा date, यह जून जुलाई 10 नवंबर तक की date से इसके अंदर आगई, ठीक है, तो अब इन dates के अंदर क्या है, अब इन dates में अगर आप इस column को select करें, तो पुरा column select ह क्या हाइलाइट को चाहिए, तो date occurring, अब date occurring में कह रहा है, कि ऐसा करो कि yesterday, जो कल date थी, उसको highlight कर दो red color से, whatever जो भी color आप select करते हैं, okay करेंगे, तो कल की date 25 वरी थी, तो यह हमें दिखा रहा है कि देखे red कर दिया, इसने, सही, okay, तो उसके बाद secondary हम से कहते है, date occurring, yesterday के बाद today, आज की date को कर दो green color से, तो जो भी आज की date होगी, वो आप ग्रीन में highlight कर के दिखा रहा है, फिर उसके बाद आप कहते हैं, date occurring, और आप कहते हैं, बाई, for example, tomorrow, कल क्या date होगी, उसको कर दो yellow color में, तो यह देखो, वो yellow color में दिखा रहा है, उसके बाद आप यहाँ जाते ह आप 7 days को इसने highlight कर दिया, यलो color में okay कर दिया, फिर हम चलते हैं इसके अंदर, और पिर कहते हैं, date occurring, पर यहाँ से के रहा है, कि last week होगा, this week, इस हफते के colors, जो dates हैं, उनको कर दो, supposed to be, इस color में okay कर दो, इस हफते के सारी जो dates थी, इस color में इसने highlight कर कर दिखा दिखा दिए मतब आप different चीज़े apply करेंगे, मैं सारी apply करके बता रहूं, okay करके, as per need, आप जैसे result चाहेंगे highlight कराना, हो तो तो सी वक्त आप apply करेंगे, एक condition या दू conditions लगाएंगे, उसके बाद data pouring पे click करते हैं, और इसके कहते हैं next week, अब next week के बाद होगा last month, पिछले महीने की सारी dates, आप पिछले महीने की कोई entry नहीं है, क्योंकि ये entry February है, जैनवरी की कोई entry नहीं है, तो इसको highlight ये नहीं करेगा, इस month और इस month की पूरी entries को आप highlight कराना चाहें, तो किस color में आप चाहते हैं उस color में ये इसको highlight करता रहेगा, और इसके बाद है next month, अब अगला मैंध है March का तो March की सारी entries को किस color में हम करना चाहें, तो देखें सारे महीने को इसने इस तरह से कर दिया, तो date के उपर भी आप इस तरह से rules लगा कर इसको highlight कर सकते हैं, आचा एक दफ़ा जब आप rules लगा देते हैं, तो rule को खतम कैसे करते हैं, देखें, rule को खतम करने का दू तरीके, ए अगर हम किसी area को select करके खतम करना चाह रहे हैं, तो इसका मतलब मैं सिर्फ उस पे से वो rule खतम करना चाह रहा हूँ, बागी पर वो rule खतम नहीं हो, तो clear rules करके clear from selected cell पे click करेंगे, तो वहां से वो उस rule पे तो area को clean कर देगा, अचा उसके बाद हमारे पास अगला option है, इस सार progress की sheet के उपर, और उस पे हम समझने की इसको तरीके से कोशश करते हैं, तो यहां पर दीखी है, हमारे सामने कुछ values है, जो यहां पर लिखी नहीं है, अब इन सारी values को आपने select कर लिए column की मदद से, या select कर ले जितनी आप चाहते हैं, या चलो यह जादा बड़ी values हो रही ह इन को select कर लेते हैं, और conditional formatting में top to bottom में जाते हैं, अब चूकि इस पर top 10 तो हम नहीं ले सकते हैं, क्योंकि अल्रेडी 11 तो ही है, तो मैं इसको कम भी कर सकता हूँ, मैंने टॉप 3 values को highlight कर दो, तो और top 3 values को मैंने green color से highlight किया, तो इस ने का top 3 values इनके अंदर ये हैं, जो कि सबस इसरी highlight हो जाती है, उससे आप हो जाती है, तो ये उसको highlight कर देगा, similarly, अगर आप यहां से top, bottom 10 values की बात करेंगे, तो lowest 3 values मुझे highlight कर दो कि जो कम से कम है, तो lowest 3 values है, और इनमें भी 2, 1, single value सबसे कम ये है, मुझे highlight करके बता रहा है, तो इसको मैंने यहां पे रख दिया, lowest value क पर एक ही लगा रहा हूँ, highest पर, ठीक है, तो यहां पर चलते है, highlights पर, यहां पर चलते है, highlights पर, और यहां से मैंने लिया, top 10%, अब इसको क्या होता है, percent values की है, अब top 10% values हम लगाएंगे, percent signs के उपर, मतलब हमारे पास जो percent के उपर कोई data ऐसा लिखा वो, तो उसके लिए ह चलते हैं यहां पे result compile sheet के उपर तो यहां percent में values होती हैं जिनमें percent का sign included होता है तो percent values के उपर apply करना है तो यह जाते हैं इसके उपर conditional formatting में यहां से आके इसको कहेंगे top 10% तो यह top 10 जो है आपको मैंने 10 की जगा 3, 2 highlight करा दिये और बेने इस पे भी कहा के तो यहां पर दिखें जो bottom values थी वो zero प्या रही है और बाकी जो values थी अब अगर zero हटा देंगे तो फिर इसके बाद जो कम values होंगी तो वह आपको दिखाएगा और वह 32% जो सबसे कम value जो highlight हो रही है तो इस तरह से आप अपने data को visualize करा सकते हैं और जब इसके उपर आप यह देख रहे होते हैं किस तरह का result आपके सामने आ रहा होता है तो highlight में top 10 अब आते हैं above average और blow average तो मैंने आपको सिखाया था कि above average और blow average क्या होता है कि मिसाल के तो रुपया आपके कुछ numbers हैं जो आपने यहां पर sign किये for example मैंने लिखा 5 or 8 or 10 तो int का sum किया यहां sum किया और enter करें तो इनका average number क्या होगा average number के लिए average का function है हमारे पास तीनों values को select करेंगे not fourth fourth इसका sum है तीनों values को select करेंगे enter करेंगे तो 7.6 हमारा जो इसका average number है 7.6 plus 7.6 plus 7.6 equal to 23 हो जाएगा ठीक है यहां बेकर हम 10, 20 और 30 कर देंगे तो हमारा average number है 20 20, 20, 20 मिलके बनते हैं 60 तो average number हमारा 20 है तो average functions हमी ले ले लेते हैं अब above average number कौन सा होगा यह हमारा average number है amg और यह हमारा sum है तो अब मुझे बताएं कि इन तीनों values में से हमारा above average number कौन सा है above average number होगा हमारा 30 और blue average number होगा हमारा 10 above मानते जो average number से बढ़ा हो और low माने जो average number से छोटा हो तो यह भी आपको ऐसे highlight करके बता देगा मिसाल के दूर में यहाँ पर जोगता है self progress में और यहाँ पर हम कहते हैं इस पर मार्च पर select करो और इसको highlight करो above average number का मतलब यह होता है उसको green में highlight करा देते हैं मतलब इन सब को select करो सब को sum करो फिर जो इनकी quantity है ठीक है मतलब यह सब sum हुए और फिर जो इनकी quantity है 12 उसको divide करो और जो answer आता है वो check करो जिस से जो जो बड़ा है वो आपको highlight करते है तो यह सारे वो numbers हैं जो average number से उपर के हैं और below average number निकार लागा similarly यह below average number पे click करेंगे ok कर देंगे तो सारे red number वो हैं जो उसके average number से कम है समझ में भी बारी है तो इस तरह ही conditional formatting आपको यह सारे शीज़ें यहां से दे रहा होता है शबूल clear करना हो तो यहां से कर सकते है बाकी दे जाता है data bars और call, color scales और icon set तो यह आप अपने values पे data को visualize कराने के लिए लगा सकते हैं बिसाल के तो पर मेरे यह इतना सारा data उसको मैं visualize कराना चाहता हूँ ग्राफिक्स के साथ तो इसके साथ यह मैं लगा सकता हूँ data bars तो यह वाली data bars में क्या हो रहा है जो नंबर बड़ा होगा वो blue color जादा बहरावा होगा जो number कम होगा उसमें blue color कम होगा इस तरह green color, red color, orange color, light blue है dark, artish color है solid color है, same काम करेंगे और यह auto adjust होते रहेंगे जो जो value बढ़ती जाएगी यह बढ़ते जाएगे जो जो value कम होती जाएगी यह उसमें से कम होते जाएगे color scales यह इससे काम करेंगे यह कैसे काम करेंगे जो number जादा बड़ा होगा वो full green हो जाएगा और जो बिल्कुल छोटा होगा वो red हो जाएगा और जो बीच का होगा वो orange या yellow colors में रहेंगे similarly, जो number अब सबसाब बड़ा होगा तो वो red हो जाएगा और जो सबसाब lowest होगा वो green हो जाएगा फिर green से इस तरह shades करण होगे तो ये shades के अंदर आपकी values को दिखाता रहेगा जो dark green है वो light green है वो अब बड़े नमबर है जो dark green है और वो बड़े नमबर है जो light green है वो छोटे नमबर है ये color shades का का काम है इसी तरी के से icon sets के उपर अगर हम ये वाल icon लगाते हैं तो जो number high highest होंगे वो उपर की तरफ arrow रखेंगे जो lowest हूंगे वो नीजे की तरफ arrow रखेंगे और जो beach के number होंगे वो right side पे arrow रखेंगे तीन arrows दिये गाए इस के इसके इ से अंदर इसमें भी तीन arrows हें जो के color के साथ अपके साथ अबने mention हो रहे है इसमें यहां पे तीन एरोज दे दिये हैं जो highest number होंगे वो green होंगे जो mid होंगे वो minus के sign के साथ आ रहे होंगे और जो lowest number होंगे वो यहां पर आ रहे होंगे इसमें चार category में हाइस्ट, mid, mid, lower और lowest तो इस तरह से बनाएगा यह और इसमें पांच category बना दी है इसने choose a set of icons of represent to value तो इस तरह से पर red और yellow के अंदर same concept है बस इसके अंदर icons को change कर दिया गया है फिर signals के हवाले से जो number बढ़ा होगा उसमें सिग्नल जादा आ रहे होंगे फिर circle के हवाले से देख ले हैं जो number छोटा होगा वो खाली circle होगा जो number बढ़ा होगा tick के साथ आएगा जो छोटा होगा red होगा और जो mini number होगा वो question mark के साथ आ रहे होगा अब हमें जो भी बहतर लगता इस परसे अगर लगा रहे है तो लगा दें तो यहाँ पर यह देखिए आप कोन चीज़ों की highlights बलती रहेंगे तो यह आप अपने data की visualization के लिए और यह अचीज़ अपडेट होते रहेंगे जो number एकदम अभी जैसे 400 सबसे बड़ी value है for example तो यह green आ रही है हम खजीज़ जैसे बलती जैसे बलती हमेरी बलती है हम बंश्ना की करो बढ़िये गी दोगी है